हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं कि अगर आप Chocolate cake की बिल्कुल बेसिक से icing करते हैं, बिल्कुल बेसिक की बात कर रही हूँ, जो बिगनर्स हैं उनके लिए टिप्स बहुत ही काम की होने वाली है। क्योंकि जब भी हम ऐसे ग्रेट करते हैं चॉकलेट को, तो मैं ये पहले डार्क कंपाउंड से ग्रेट कर रही हूँ और इसे मैं लगाऊंगी चॉकलेट के साइड में, जो साइड में हम लगाते हैं कवर करते हैं बिल्कुल वही। तो आपको क्या करना है ना, इसे ग्रेट करके पहले ही आधे घंटे या दस मिनट पंद्रह मिनट पहले ही आपको फ्रिज में रख देना है। इससे क्या होगा ना, जब भी आप लगाएंगे केक के चारों साइड तो आपके हाथों में ना बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है। नहीं तो अक्सर आपकी चॉकलेट बहुत सारी वेस्ट हो जाती है और आपके हाथों में चिपकती बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप उसे फ्रिज में रख देंगे ग्रेट करने के बाद और उसके बाद आप icing करिए, जब तक आपकी icing रेडी होगी तब तक आपकी वो बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी और अच्छे से आपके केक में ना बहुत अच्छे से चिपकती है और साइड बहुत अच्छे से लगता है ये। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार कवर करके भी। तो जो बिगनर्स हैं ना उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल है ये वीडियो, तो ध्यान से देखिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ऑल पे करके क्लिक करिएगा। सारी बहुत ही हर बार कुछ नई वीडियो देखने के लिए, हर बार कुछ नई ट्रिक जानने के लिए, टिप्स जानने के लिए। तो ये देखिए मैंने अच्छे से ना इसकी icing शुरू कर दी है और मैंने Whipped Cream में क्या किया है ना, चॉकलेटी फ्लेवर लाने के लिए जो चॉकलेट होता है उसे मेल्ट किया है, थोड़ा सा दूध डाल के। मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, तो बहुत सारे लोगों ने ये भी बोला था कि मैम दूध डाल के कैसे करना है, इसकी वीडियो बनाई है। तो मेरे चैनल पे इसकी वीडियो अपलोड है, लेकिन फिर भी मैं वापस एक बार ये आप लोगों की मतलब इतनी डिमांड थी, इतनी सारी कमेंट आई थी, तो मैं ज़रूर वो वीडियो बनाऊंगी। तो देखिए मैंने अच्छे से ना स्क्रैपर से स्क्रैप कर लिया है और मैं एक और नया ट्रिक आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। जब भी आप अगर Chocolate cake बनाते हैं, जैसे अगर ब्लैक फॉरेस्ट की ही बात कर लेती हूँ, तो उसे साइड में ना, जैसे हमने तो Whipped Cream में थोड़ा सा डाल दिया था चॉकलेट, तो कलर ऐसा आया था Whipped Cream का। अगर आपको बिल्कुल डार्क चाहिए तो क्या करेंगे, इतना सारा चॉकलेट अगर नहीं आप यूज़ करना चाहते तो आप थोड़ा-थोड़ा ना ऐसे स्क्रैपर पर ही स्पून से ले लीजिए चॉकलेट को जो आपने मेल्ट करके रखी है, और उसी से ना पूरे केक के ऊपर, केक के साइड में ना कवर कर दीजिए और बहुत अच्छी सी कलर आ जाती है। और जब भी आप से जब चिपकाएंगे ना, आपने जो सेविंग्स रखी है, तो अगर कहीं छूट भी जाता ना तो बिल्कुल दिखाई नहीं देगा।
साइड।
तो अगर आपने वाइट के ऊपर लगाई तो बीच-बीच में से ना वाइट वाइट सा दिखता रहता है, तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। आपने अक्सर ध्यान दिया होगा, अगर आप केक बना रहे हैं तो आपने ध्यान दिया ही होगा। तो अगर ऐसा कलर रहेगा उसके ऊपर आप ये चॉकलेट सेविंग्स लगाएंगे ना तो बिल्कुल भी दिखेगा नहीं और बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए धीरे-धीरे करके ना आपको लगाते जाना है और साइड में जो गिर जाती है ना उसको हमें निकालते जाना है प्लेट में, तुरंत के तुरंत वहाँ से हटाते जाना है। देखिए मैं साइड से हटाते भी जा रही हूँ और चिपकाते भी जा रही हूँ। तो आपको बिल्कुल ऐसे ही करना, ऐसे क्या होगा ना आपकी चॉकलेट बिल्कुल वेस्ट नहीं होगी। और ये लगाने से पहले एक बात का और ध्यान रखना है, जो एकदम बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता रही हूँ, आप ध्यान से सुनिए इसे। जो साइड में हम जब भी लगाते हैं, icing करते हैं अपनी केक को, तो जो हमारा केक बोर्ड है इसके ऊपर बहुत सारी क्रीम लग जाती है। तो अगर जब भी आप ये चिपका रहे हैं तो उसे अच्छे से पहले टिश्यू पेपर से या कपड़े से पोंछ लीजिए, उसके बाद ही चिपकाइए, तो आपकी चॉकलेट वेस्ट नहीं होगी।
ये नोज़ल लिया है मैंने नूर का, नूर का एन फोर नोज़ल है ये और बहुत ही अच्छी से ब्लैक फॉरेस्ट के जो ऊपर की icing होती है ना बहुत ही अच्छी होती है और भी बहुत सारे डिज़ाइन इसे आप बना सकते हैं। तो मैंने वही नोज़ल लिया है और मैं ब्लैक फॉरेस्ट के ऊपर यही वाले बनाती हूँ, मुझे बहुत पसंद भी आते हैं ये। तो ये देखिए मैंने ना इसे अच्छे से पहले आपको बनाने से पहले ध्यान रखना है कि आपकी जो केक है वो कितनी बड़ी है और कितने फ्लावर्स उसके ऊपर बन सकते हैं, मीन्स जो ये मैं बना रही हूँ कितने बन सकते हैं। तो पहले सामने सामने बनाइए, फिर उसके सामने बनाइए, ऐसे करके ना फिर बीच में देखिए जगह बच गई, उस हिसाब से आप बड़ा छोटा करके एडजस्ट कर सकते हैं और आपकी डिज़ाइन जो है ना सारी एक बराबर बनेगी। तो आप ये भी कर सकते हैं, बहुत ही आसान है ये। और फिर बीच में ना जो बीच में आप देख रहे हैं खाली जगह, वहाँ पर मैं बहुत सारा डालने वाली हूँ चॉकलेट और बहुत अच्छा लगता है। आप वहाँ पे ना अगर मेल्ट करके डालना चाहें तो भी डाल सकते हैं, जैसे मेल्ट करके डाल दिया फिर उसके ऊपर थोड़े सी चॉकलेट सेविंग डाल दी तो भी डिज़ाइन तो बहुत सारे हैं ब्लैक फॉरेस्ट के भी। मैं नेट वाले भी बताऊंगी, अगर जो नेट वाले देखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट करिए, मैं वो भी बताऊंगी। और उसी ने एन फोर नोज़ल से मैं नीचे की भी डिज़ाइन कवर कर रही हूँ और वो भी बहुत अच्छी लग रही है, देखिए आप देख सकते हैं। तो आप ऐसे भी ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो मैं तो हर बार आपको कुछ नई डिज़ाइन दिखाने ही वाली हूँ, चाहे वो चॉकलेट वाली हो या फिर Whipped Cream वाली हो, कोई भी, या फिर फॉन्डेंट वाली हो। आप बहुत सारे डिज़ाइन आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो देखिए मैंने बीच में ना बहुत सारा डाल दिया है चॉकलेट और इसे अच्छे से चारों तरफ से फैला दूँगी। फिर भी आप देख रहे हैं बीच बीच में जो जगह खाली दिख रही है वो अच्छी नहीं दिख रही है। तो फिर वहाँ पर मैंने बड़ा वाला, बड़ा क्या मतलब मीडियम साइज़ का जो स्टार वाला आता है ना, वो नोज़ल लिया है मैंने और उसी से फिल कर दिया है। आप वहाँ पे कुछ और बना सकते हैं या फिर चेरी लगा सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं। और ये मैंने लिया है चेरी, चेरी को कट कर दिया है हाफ हाफ में और मैं आधे आधे चेरी लगा देती हूँ सब में। और देखिए ना चेरी लगाते से पूरे केक का लुक ही चेंज हो जाता है। तो आज मैंने बहुत ही बेसिक सी डिज़ाइन आप लोग के लिए लेकर आई हूँ जो बिगनर्स हैं उनके लिए, क्योंकि बहुत सारे ये भी कमेंट थे कि मैम ब्लैक फॉरेस्ट देखना है बिल्कुल बेसिक वाला, इसलिए मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ। बहुत सारे टिप्स भी आपको जानने को मिले होंगे। I hope कि आपको वीडियो सच में बहुत पसंद आई होगी और कुछ ना कुछ आपको सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया लेकर आती हूँ, कुछ नया सीखते हैं। So thanks for watching, bye bye, thank you.